हम डिजिटल क्रांती की दहलीज पर खड़े हैं आईटी के धरातल पर यूनिटी का मंत्र को साकार करना चाहता है लेकिन इस प्रगती के बावजूद ग्रामीन भारत में लाखों लोग अभी भीस डिजिटल युग का हिस्सा नहीं बन पाए है प्रकाश पेशे से एक पेंटर है पर डिजिटल प्रिंटिंग तक्नीक के वज़े से वो लगभग बिरोजगार हो गए इसी दूरी को कम करने के लिए सरकार ने डिजिटल साक्षरता मिशन यानी NDLM दिशा की शुर्बात की है इस मिशन का लक्षे यह सुनिश्चित करना है कि हर घर से कम से कम एक व्यक्ति को कम्प्यूटर साक्षर बनाया जाए डिजिटल इंडिया के माध्यम से आज़ देश तरक्की कर रहा है हर वर्गों में हर समाज में द्धार मंत्री चाहते हैं कि हर हिंदुस्तानी की हथेली में मुबाइल फोन में देश के शाषन का की सूचना होनी चाहिए और मेरा कहना है डिजिटल इंडिया गरीबों के लिए अधिक है ताकि वो विकास की नई संभावनाय तलाश करेए इसके लिए डिजिटल साक्षर बहुत जरूरी है रोज मर्रा की जिंदगी में डिजिटल टेक्नोलिजी के सही इस्तिमाल की जानकारी होना ही डिजिटल साक्षर ताक्यू प्लब्धी है भारत विविदिताओं का देश है जिस कारण एंडियलम दिशा कि उद देशों को प्राप्त करने के लिए कई चुनोतियों का सामना करना पड़ता है अक्सर दिव्यांग लोग कहीं पीछे छूट जाते हैं लेकिन चथीज कर में एक विएली ने दिव्यांग छात्रों को प्रिशिक्षित करने की एक महतुपून पहल की है जब मैं पहली बार महा गया स्कूल पर तो ना वो मेरी भासा समझ सक रहा थे ना मैं उनको संझाब आ रहा था तो हमने रिक्वेस्ट किया मैम से तो मैम ने हमारे एक इंडिटर के साब से हम जो भासा बोलते थे हम अपनी तक्की की कमेंटर की भासा बोलते थे वह लेकर्ट करके मैडम उनको ट्रांसलेट करती थी और धीरे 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 बच्चे उसको समझने लग गया और हमको ओक्राश लेने में बहुत मजा आने लगा पहले जब मैं गाउं में जाता था तो बहुत लोग बोलते से कि हम से नहीं होगा इतना दूर कैसे जाएंगे देहाद के लोग हैं जाने की वरस्ता नहीं है तो हमने उन्हों को कर्मिंस किया कि आप लोग आईए सरकार ने बहुत अच्छी स्कीम दिया है फ्री में सिखाया ज देना है तो बहुत मुश्किल करने के बाद एक बार दो औरते वहां से आई महिलाएं तो उन लोग जब सीख के यहां से गई तो लोग बहुत अच्छा लगा और वो खुद अपने से अपने गाउं के लोगों को लेकर आई यहां जब सुरुवात में हम जब सीखे गए थे तो हकीकत है कि मतलब हमको मौस भी पकड़ने में डर लगा लगा कि इसको पकड़ेंगे तो हमको लाइन मारेगा लेकिन जब पकड़ लिए और थोड़ा चलाने लगे तो हमको बहुत बड़ा हिम्मत हुआ अंदर से अपने क्षेत्र की महिलाओं को डिजिटल भारत का हिस्सा बनाने में उनका सराहनिय योगदान है कंप्यूटर हम तो सीखे हमको तो भारोसा हुआ ही लेकिन हमको से ज़्यादा तो हमको लगा कि पूरी गाउं के भारोसा हुआ कि आज कल के जूग में मतलब कंप्यूटर सीखना बहुत ज़रूरी है NDLM दिशा ने सरकारी योजनाओं के काम करने के तरीकों में भी क्रांतिकारी परिवर्तन किये हैं महिला सेलफ एल्प ग्रूप, आंगनवारी और आशाकारे करताओं को कंप्यूटर में प्रिशिक्षन दिया जा रहा है इससे उनहें टाटा संग्रह करने में आसानी हो रही है और इस वज़े से सरकार को जमीनी स्तर पर सरकारी सिवाओं को बेहतर करने की योजना बनाने में मदद मिल रही है NDLM दिशाक खाद्य एवं नागरिकापूर्ती विभा के सदस्यों को भी प्रिशिक्षित कर रही है ताकि वो राशन की दुकानों को बेहतर तरीके से चला पाए नहीं होती, जब मैं 60 साल की हूँ और कंप्यूटर सीख चुकी हूँ वैसे कोई भी हो सीख सकते है VLE अब रार वोरा दिव्यांग होने के बावजूद अपने CSC पर लोगों को कंप्यूटर प्रिशिक्षन देते हैं घर घर जाकर उन्होंने NDLM दिशा के बारे में जागरुपता फैलाई लोगों को प्रिशिक्षन के लिए CSC आना पड़ता है ऐसे में घुमन्तु समुदायों के पास क्या विकल्प हैं? दिशा ने CSC को उनके दर्वाजे तक पहुचाया है VLE स्नेल अता राजस्थान के बंजारों को उनके शिविरों में जाकर प्रिशिक्षित करती है तेलंगाना का कोली गाउं NDLM दिशा की सबसे बड़ी उपलब्धी है VLE निवलकर गजानन ने इस गाउं को 100% डिजिटल साक्षर बनाया है तो NDLM आने से पहले गाउं में digital literacy के बारे में digital device के बारे में phone क्या था, computer क्या था उसके वाँसे गाउं में कुछ भी मालूम नहीं था उन लोगों को ट्रेंग लेने के बाद, digital device किसे बोलता है, smart phone से क्या कर सकता है इसके बारे में उसको समझ में आए एक चिटी में ऐसो लोगों तो शेर में शिख ले रहे हैं वागर खेडे गाउ के लोगों कैसा सिख लेना है इसको से महीन है क्या करा है PC2 पीपल मार्टमोन यूज कर रहे हैं वाटसाप यूज कर रहे हैं और गाउ में सेटप भी लगा है थोड़े बच्चों के लिए वां पर आनलाइन सर्फिशेस भी उपन कर रहे है थोड़े बाइंकिंग काम कर रहे है चोटे-चोटे गाउ के लिए एक वाटसाप ग्रूप ने क्रेट किया डिजिटल अक्षूली वोलके वूद कर रहे हैं उसका जो वूदर रहे हैं उसका जो संह संका फोहरो तीचके तो गुरूप में लगाले उसमें सार पांच ऑर आरातफा भी एस तो और फोतो निकलने से फूरा जो भी हैं पूरा शमात्र फाय ज के वूरा फायले है पूरा 160 आउजस में 160 मेंबर साथ 100% डिजिटल लिटरेशी हुआ अकोली के तरह और दो तिन गाव माईने ले लिए मनगाडा है और जैनत है और गूडा है गिम्मा है और चार पाज गाव लिए उसे भी 100% डिजिटल लिटरेशी बना ले के लिए आम प्राई करें NDLM दिशा से पेंटर प्रकाश को असंखे अवसर मिले कॉम्पूटर का मुझे ए भी सीडी भी नहीं आता था अब मैं अपना डिजाइन कॉम्पूटर पे ही करता हूँ कॉम्पूटर से बनाय हुआ डिजाइन जो मैं होटसर्प से माजदें से मैं किस्टमर तुक का बेज देता हूँ 2014 में अपनी शुर्वात के बाद से NDLM दिशा में एक करोड से जादा लोगों ने अपने नाम दर्ज कराए है 85 लाग से जादा लोगों को प्रिशिक्षित किया गया है और लगभग 45 लाख लोगों को प्रमानित किया गया है प्रिशिक्षित छात्रों को मानेता प्राप्ट एजंसियों जैसे NILAT, NIOS, HKCL, ICT, ACT और NISBAT के द्वारा प्रमानित भी किया जाता है अपने मिशन को दूर दरास के इलाकों तक पहुँचाने के लिए NDLM दिशा कई अन्य संगठनों का सहयोग भी ले रही है जिन में प्रमुक है Nescom Foundation, Intel, Danik Bhaskar, HP अगले तीन वर्षों में 6 करोड लोगों को प्रिशिक्षित करने का लक्षे निर्धारित किया गया है नई उमीद, उमीद अपने सपनों को उड़ान देने की